नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, झारखंड सरकार के द्वारा और एक गजट जारी कर दिया गया है, जो कि आप देख सकते हैं ये नियुक्ति नियमावली संबंधित है। श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विभाग के द्वारा ये नियमावली एक तरह से तैयार है। दोस्तों, इसमें क्या चेंजेस किया गया है, इसका क्या एज लिमिट रखा गया है, इसका क्या सिलेबस है, तमाम चीजों के बारे में इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए एक एक करके पॉइंट वाइज देख लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले इसमें आप देखिए, ये जो है आपका ये झारखंड श्रम सेवा तकनीकी संवर्ग भर्ती प्रोन्नति एवं अन्य सेवा शर्त नियमावली 2022, ये इससे पहले जो था उसमें चेंज किया गया है। इसमें देखिए जो चेंज करके अब जो बना है इसमें दिया हुआ है प्रारंभिक में संक्षिप्त नाम विस्तार एवं प्रारंभ, यानी नया जो नियमावली है उसमें क्या है देखिए, यह है कि यह नियमावली झारखंड श्रम सेवा तकनीकी संवर्ग भर्ती प्रोन्नति एवं अन्य सेवा शर्त नियमावली 2022 कहलाएगी, ठीक है, नया वाला। इसका विस्तार कहाँ पे है देखिए, संपूर्ण झारखंड, ऑल झारखंड राज्य में इसका क्या है, इसका विस्तार है। यह नियमावली राजकीय गजट में प्रकाशित होने के तिथि से प्रवृत्त होगी, यानी ये गजट में प्रकाशित हो गया है, ये तब से एक तरह से मान्य है, ठीक है। इसमें परिभाषाएं कुछ दिया है कि राज्य किसमें क्या है, सरकार में क्या है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, जो मूलभूत पॉइंट है उसी के बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है। अब देखिए इसमें सीधी भर्ती नियुक्ति जो है, इसमें है कि झारखंड लोक सेवा आयोग से नियुक्ति हेतु प्राप्त अनुशंसा के आलोक में नियुक्ति प्राधिकार द्वारा सेवा के मूल कोटि में कारखाना निरीक्षक, देखिए ये जो पोस्ट है आपका कारखाना निरीक्षक तथा वसीपित्र निरीक्षक के पद पर परीक्षायमान रूप से नियुक्ति की जाएगी, ठीक है। तो ये है आपका ये। अब आते हैं इसमें और भी जो चेंजेज है उसके बारे में देखेंगे। देख सकते हैं कि कारखाना निरीक्षक एवं वसीपत्र निरीक्षक के पद पर नियुक्ति हेतु परिशिष्ट में विहित, यहाँ पे निहित लिखा है, विहित पाठ्यक्रम के आधार पर लिखित परीक्षा एवं साक्षात्कार यानी इंटरव्यू का भी इसमें आयोजन किया जाएगा, क्लियर है। तो अब हम लोग देखेंगे इसमें आपका जो कैटेगरी वाइज ये दिया हुआ है, इसमें देख सकते हैं कि इस संवर्ग में भर्ती हेतु प्रतियोगिता परीक्षा झारखंड लोक सेवा आयोग रूल्स ऑफ प्रोसीड्यूर्स के अनुसार आयोजित किया जाएगी। यानी इसमें जो आपका एग्जाम होगा दोस्तों, ये कंडक्ट करेगा कौन, jpsc इसका कंडक्ट करने जा रहा है ये इस एग्जाम को, ठीक है। तो इसमें देख सकते हैं कि झारखंड लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित लिखित परीक्षा यानी रिटन टेस्ट होगा, फिर क्या होगा आपका इंटरव्यू के आधार पर अनुशंसित अभ्यर्थियों को कारखाना निरीक्षक तथा वसीपित्र निरीक्षक के पद पर परीक्षायमान रूप से नियुक्ति की जाएगा, यानी नियुक्त किया जाएगा, ठीक है। आप देख सकते हैं कि दिया हुआ है कि सामान्य वर्ग 40%, पिछड़ा वर्ग, ये क्या है, ये जो है दोस्तों ये कोटिवार न्यूनतम अर्हता अंक एक तरह से सामान्य वर्ग के लिए 40% है, पिछड़ा वर्ग 36.5%, इसी प्रकार हर कैटेगरी वाइज इसमें न्यूनतम अर्हतांक दिया हुआ है कितना आपको लाना ही पड़ेगा, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें तो लिखित परीक्षा जो होगा दोस्तों, आपका लिखित परीक्षा में यो, की योजना, देखिए लिखित परीक्षा निम्न विषयों में ली जाएगी, ठीक है। सब्जेक्ट भी दे दिया है, समय भी दे दिया है और पूर्णांक भी दे दिया है। तो सामान्य हिंदी एवं इंग्लिश जो टेस्ट होगा आपका तीन घंटे का होगा, ठीक है, और ये सौ पूर्णांक का रहेगा, यानी आपका हिंदी से पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे हैं और आपका इंग्लिश से भी पचास, ठीक है, फिफ्टी फिफ्टी इसमें रहेगा। फिर आता है अभियंत्रण प्रश्न पत्र, यानी जो आपका टेक्निकल रहेगा पेपर वन, वो आपका तीन घंटा का होगा और इसमें आपको जो पूर्णांक है दो सौ, ठीक है। इसी प्रकार अभियंत्रण प्लस प्रश्न पत्र टू जो रहेगा वो भी तीन घंटा का होगा और इसमें भी दो सौ पूर्णांक का पूछा जाएगा। इसी प्रकार जो दूसरा पोस्ट है दोस्तों उसमें भी सेम एक तरह से है, यानी सामान्य हिंदी एवं अंग्रेजी से तीन घंटे का समय मिलेगा और उसमें सौ पूर्णांक के प्रश्न पूछा जाएगा। आपका जो टेक्निकल सब्जेक्ट रहेगा उससे भी आपको दो सौ अंक के प्रश्न पूछा जाएगा, समय इसमें भी तीन घंटा तीन घंटा ही मिलेगा आपको। और इसमें बात करें दोस्तों, यानी जो आपका टेक्निकल वाला पेपर रहेगा वो दिया हुआ है कि अभियंत्रण प्रश्न पत्र केवल अंग्रेजी में ही होंगे, यानी जो टेक्निकल आपका पेपर रहेगा वो इंग्लिश में ही रहेगा, ठीक है। वहीं पे दिया हुआ है कि प्रश्न पत्रों में यथावश्यक एसआई यूनिट्स का प्रयोग किया जाएगा, ठीक है। फिर इंटरव्यू देखिए, इंटरव्यू में क्या है ना, कारखाना निरीक्षक वसीपत्र निरीक्षक के पद पर नियुक्ति हेतु आयोग द्वारा साक्षात्कार लिया जाएगा, जो कि 50 अंकों का, यानी 50 नंबर का आपका इंटरव्यू भी लिया जाएगा। इसमें क्या मूल रूप से अगर देखा जाए तो व्यक्तिगत परीक्षण करते समय अभ्यर्थी का नेतृत्व क्षमता पहला तथा बौद्धिक क्षमता, ठीक है, और व्यवहार कुशलता एवं अन्य सामाजिक गुण जैसे मानसिक एवं शारीरिक क्षमता और सत्यनिष्ठा का विशेष ध्यान दिया जाता है इंटरव्यू में, जो कि बेसिकली हर इंसान में होते हैं, जो थोड़ी भी इंटेलेक्चुअल पर्सन होते हैं उनमें ये चीज शामिल होता है, इनबिल्ट होता है। इसमें अब जो शैक्षणिक योग्यता की बात करें दिया हुआ है, देख सकते हैं वसीपत्र निरीक्षक या कारखाना निरीक्षक में आपका योग्यता क्या होना चाहिए। तो दिया हुआ है कि अभियंत्रण की किसी भी शाखा में स्नातक पाठ्यक्रम की डिग्री, ठीक है, इंजीनियरिंग के, ठीक है। दूसरा नंबर केंद्रीय या राज्य विधानमंडल के अधिनियम द्वारा भारत में निगमित कोई भी विश्वविद्यालय से अगर आप क्वालिफाइड हैं तो आप इसमें आवेदन के पात्र होंगे। या फिर देखिए इसमें दिया हुआ है कि अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद से मान्यता प्राप्त संस्थान से, यानी आईसीटी जो होता है, आप किसी भी मतलब मान्यता प्राप्त संस्थान से अगर आप टेक्निकल इंजीनियरिंग का डिग्री है आपके पास तो आप इसमें आवेदन के पात्र होंगे। एज लिमिट की बात करें आप देखिए तो एज लिमिट रखा गया है, कारखाना निरीक्षक के मूल पद पर सीधी नियुक्ति हेतु उम्मीदवारों की आयु सीमा अधियाचना वर्ष की पहली अगस्त यानी तक 21 वर्ष कम से कम होगी, यानी मिनिमम आपका 21 इयर्स होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। अधिकतम आयु सीमा कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राज्य भाषा विभाग के संकल्प इतना तथा इस संबंध में राज्य सरकार द्वारा समय समय पर निर्धारित की व्यवस्था लागू होगी, यानी नोटिफिकेशन जब आएगा उसमें ये डिसाइड किया जाएगा दोस्तों कि आपको मैक्सिमम एज लिमिट क्या रहेगा, लेकिन न्यूनतम आपका 21 वर्ष होना चाहिए, ठीक है। तो इसमें भी शैक्षणिक योग्यता जो दिया है कि यांत्रिकी, मैकेनिकल अथवा पावर प्लांट है अथवा धातु कर्म यानी मेटल इंजीनियर जो होता है, उत्पादन अभियंत्रण या टेक्नोलॉजी में स्नातक की डिग्री या पाठ्यक्रम, और ये भी किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से अगर प्राप्त की ये डिग्री तो आप इसमें एलिजिबल होंगे। और इसमें अगर बात करें सेवा की संरचना, तो इसमें दिया हुआ है कि इस सेवा में दो संवर्ग हैं, यानी कारखाना निरीक्षक संवर्ग के अंतर्गत निम्न पद, इसमें जो पद आएगा कौन कौन सा पोस्ट कारखाना निरीक्षक में वो दिया है, यानी मुख्य कारखाना निरीक्षक का पद आएगा, ठीक है। ये समूह का राजपत्रित गैजेटेड है एक तरह से। वेतनमान इसमें दिया हुआ है सैंतीस हजार छह सौ लेकर सड़सठ हजार सात सौ के बीच, और ग्रेड पे जो है आपका वो है आठ हजार सात सौ है, पुनरीक्षित वेतनमान लेवल थर्टीन का है, ठीक है। इसी प्रकार उप मुख्य कारखाना निरीक्षक इसमें भी दिया हुआ छिहत्तर सौ ग्रेड पे का है, ठीक है। मूल कोटि के पद का कारखाना निरीक्षक चौवन सौ ग्रेड पे का है। तो इसी प्रकार दोस्तों हर पोस्ट वाइज भी दिया हुआ है। इसी में दूसरा वाला जो पोस्ट था उसके अंतर्गत जो पोस्ट आएगा वो भी दिया हुआ है। इसमें मुख्य वसीपत्र निरीक्षक ये छह छियासठ सौ ग्रेड पे का है, और इसी प्रकार मूल कोटि के पद के जो ये है इसमें अड़तालीस सौ ग्रेड पे का ये है। तो सैलरी का कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, सैलरी आपको बहुत अच्छा वेल मेंटेन्ड आपको जॉब है। jpsc के द्वारा इसका रिक्रूटमेंट किया जाएगा और ये नियमावली एक तरह से बनके तैयार है। और ये मे भी दोस्तों अगर बात करें तो ये बहुत जल्द आने वाले एक से डेढ़ महीना में इसका नोटिफिकेशन भी jpsc के द्वारा जारी कर दिया जाएगा। दोस्तों इस प्रकार के लेटेस्ट अपडेट से जुड़ी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, क्योंकि मैं इस प्रकार के लेटेस्ट वीडियो से संबंधित जानकारी आप सभी के लिए लेकर अक्सर आते रहता हूँ। धन्यवाद।